Hindi learning channel में आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है नई आशाएँ बुक Class 8 का चैप्टर 11 बूढ़े की मुस्कान। जी हाँ, आज एक बूढ़े वैज्ञानिक के बारे में इस पाठ में हम बात करेंगे, चर्चा करेंगे। और वो वैज्ञानिक विश्व प्रसिद्ध वैज्ञानिक था और इस कहानी के जो लेखक हैं तमिल के पत्रकार, व्यंग्यकार, उपन्यासकार हैं, आलोचक भी हैं, पीवी अकिलंदम। जी हाँ, आज इन्हीं के द्वारा लिखा गया पाठ मैं आपके सामने प्रस्तुत करने जा रही हूँ। कृपया पाठ को ध्यान से सुनें और समझें। एक बूढ़ा वैज्ञानिक है जिसने कागज के टुकड़े पर कुछ शब्द लिखे थे। अब क्या लिखा था, चलिए। क्या आप जानते हैं कि द्वितीय विश्व युद्ध में परमाणु बम का उपयोग किस देश ने किस देश पर किया और उसका क्या परिणाम हुआ? यानी कि जब द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था तब परमाणु बम का उपयोग किसी देश ने किया था और किसी देश ने किसी देश पर फेंक कर किया होगा, उसका रिजल्ट क्या निकला? वैज्ञानिक खोजों ने यहाँ मानव जीवन को बहुत इजी बना दिया है, सुविधा में बना दिया है। वहीं मनुष्य ने अज्ञानवश उनका दुरुपयोग कर अपने विनाश की तैयारी कर ली है। और एक विनाश तो हम आज के टाइम में ही देख रहे हैं कि किस तरह चाइना से वायरस आया है और हमारे दो साल पूरी तरह से बर्बाद कर चुका है। ये बच्चों की पढ़ाई बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हुई है, इस वजह से हमारी आने वाली पीढ़ी पर इसका बहुत असर पड़ा है। किंतु जब तक मनुष्य में जीने की इच्छा है वह विनाश से बचने का प्रयास करता रहेगा और हम भी कर ही रहे हैं, वैक्सीनेट हो ही रहे हैं। और वैक्सीनेशन अगर अभी तक 15 साल से 18 साल के बच्चों ने नहीं लगाया है तो प्लीज़ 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 जल्दी से जाके अपने स्कूल्स में अपना नाम रजिस्टर करवाइए और वैक्सीनेशन ज़रूर करवाइए। क्या ये संभव है? आइए इस कहानी में पढ़ें। किसी ने नहीं सोचा था कि वह बूढ़ा वैज्ञानिक ऐसा काम करेगा। वह विश्व प्रसिद्ध था, बहुत बड़ा ज्ञानी था, विज्ञान के रहस्यों को पूरी तरह जानता था क्योंकि पूर्ण ज्ञाता था। उसकी हत्या से दुनिया कांप गई। समाचार पत्रों में सबसे पहले पृष्ठ पर उसकी मृत्यु का समाचार छपा। वैज्ञानिक का घोर अंत, प्रतिभावान का परलोकवास, विद्वान की आत्महत्या। हाँ, अचानक एक सुबह वह अपने कमरे में नहीं मिला। अब क्यों नहीं मिला? क्योंकि एक कागज के टुकड़े पर उसके लिखे कुछ शब्द मिले थे। मैंने समुद्र में कूदकर मरने का निश्चय किया है। मेरे परिश्रम के फल का ये संसार विनाशक बनाकर इस्तेमाल कर रहा है, जो मुझे पसंद नहीं है। विनाशक होता है नाश करने वाला, इसलिए मैं इस दुनिया से विदा ले रहा हूँ। समुद्र में गोते लगाए गए, जाल बिछाए गए, लेकिन सब बेकार। आखिर लोगों ने मान लिया कि वह बूढ़ा वैज्ञानिक मर गया। लेकिन क्या सचमुच उसकी मौत हो गई थी? नहीं, मरने का बहाना करके वह एक ऐसे द्वीप में जा पहुंचा था जिसके बारे में सभ्य देशों को कुछ भी मालूम नहीं था। ठीक है बच्चों, चलिए उस द्वीप के बारे में चर्चा करते हैं कि वो कहाँ पहुंचा। वह द्वीप उसके शहर से करीब एक हजार मील दूर था। वहां वह पानी के जहाज से पहुंच गया। वहां आदिम जाति के लोग रहते थे जो संख्या में सौ से ज्यादा नहीं होंगे। आदिम जाति क्या होती है? बहुत पुराने समय के लोग जो होते हैं, है ना।
पहले से ही उस द्वीप के लोगों से उसका संबंध था। उस द्वीप का मुखिया उसका परिचित था, यानी कि नोन था। एक बार उसका हवाई जहाज उस द्वीप में जा गिरा था। लोगों ने उस बूढ़े की रक्षा की थी तथा उसको वापस भिजवा दिया था। फिर एक बार वह खुद वहां गया और कुछ दिन बिताए थे। इस तरह वहां के लोगों की भाषा भी सीख ली थी। तो अभी तक हमने क्या पढ़ा कि एक बूढ़ा वैज्ञानिक था जिसने एक कागज के टुकड़े पे कुछ शब्द लिखे थे कि मैंने समुद्र में कूदकर मरने का निश्चय किया है, क्योंकि दुनिया क्या कर रही है, मेरे परिश्रम के फल का ये संसार विनाशक बनाकर इस्तेमाल कर रहा है जो मुझे पसंद नहीं, इसलिए मैं इस दुनिया से विदा ले रहा हूँ। अब उसे ढूंढने का प्रयास चालू हो गया। इस बार बूढ़े वैज्ञानिक ने वहां के मुखिया के परिवार को, अब उसे ढूंढने का बहुत प्रयास किया गया। बूढ़ा वैज्ञानिक पहुंचा कहाँ, एक द्वीप में पहुंच गया। और वहां क्या हुआ देखिए, वह वहां दिन रात, बूढ़े वैज्ञानिक ने वहां के मुखिया के परिवार को कपड़े और गहने भेंट किए। वह वहां दिन रात प्रकृति के सौंदर्य को देखता, चांदनी रात में स्त्रियों और पुरुषों का नृत्य देखकर वह आनंद विभोर होकर कह उठता। आनंद विभोर होना, बहुत हैप्पी होना, बहुत खुश होना। ओ कितना प्यारा है ये संसार, कितना आनंदमय है ये जीवन। काश उसके पास ये सब देखने के लिए अधिक समय होता। वह तो किसी खास काम के लिए वहां पहुंचा था। एक दिन उसने योजना बनाई, अपने साथ जो यंत्र वह ले गया था उसे लोगों की सहायता से एक पहाड़ की चोटी पर चढ़ाया। पास ही एक झरना था, उसमें पानी के धक्के से चलने वाली कुछ मशीनें लगाई, तारों का एक घेरा बनाया। इस काम में वहां के लोगों ने मदद की। इस द्वीप के मुखिया को बहुत आश्चर्य हुआ। उसने पूछा, ये सब क्या है? वैज्ञानिक ने कहा, मैं बाहरी दुनिया की बातें आप लोगों को बताऊंगा, जल्दी ही आप उनकी तस्वीरें देखेंगे, गाने सुनेंगे। मुखिया बड़ा खुश हुआ, दूसरे लोग भी उस दिन का इंतजार करने लगे। लेकिन उस मुखिया के लड़के को बच्चों ये सब पसंद नहीं था। उसे बूढ़े पर शक था, डाउट था। इसलिए उसने पूछा, मैं आपकी बात का विश्वास कैसे करूं? ऐसा लगता है कि आप हमारे द्वीप में मोर्चाबंदी कर रहे हैं। मोर्चाबंदी क्या होती है? बैरिगेटिंग करना, है ना। तो हुआ क्या, जब उसे ढूंढने की कोशिश की गई तो बूढ़ा वैज्ञानिक पहुंचा कहाँ, एक द्वीप में। वहां के जो मुखिया थे उनके परिवार को कपड़े और गहने भी उन्होंने क्या कर दिया, गिफ्ट कर दिए। वहां दिन रात वो पर नेचर को देखता रहता था। और एक दिन उसने एक प्लानिंग बनाई कि अपने साथ वो जो यंत्र ले गया था उसे लोगों की सहायता से एक पहाड़ की चोटी पर चढ़ाया। पास ही क्या था, एक झरना था, उसमें पानी के धक्के से चलने वाली कुछ मशीनें लगाई उसने, तारों का एक घेरा बनाया। इस काम में वहां के लोगों ने मदद की। लेकिन उस मुखिया के लड़के को यह सारा काम पसंद नहीं था, क्योंकि बूढ़े ने मुखिया के बेटे से क्या कहा था, आगे सुनिए। बूढ़े ने कहा, तुम्हारा संदेह ठीक है, यदि मेरे कारण तुम लोगों पर विपत्ति मुसीबत आए तो तुम मुझे मार देना और मेरी मशीनों को उठाकर फेंक देना। युवक ने बूढ़े वैज्ञानिक की बात मान ली। बूढ़े ने एक सप्ताह के अंदर बूढ़े ने एक सप्ताह के अंदर सबको दुनिया की तस्वीरें दिखाई, रेडियो से गाने सुनवाए। उसने एक नया यंत्र लगाया और लगातार उस पर काम करने लगा। पर अचानक एक दिन उसने सब लोगों को बुलाया। उसका पूरा शरीर कांप रहा था, जबान लड़खड़ा रही थी। वह चिल्लाया, भाग जाओ इस घेरे के अंदर, पहाड़ की चट्टानों में छिप जाओ। बिजली, पानी, आंधी, भूकंप सब एक साथ हवा बोल रहे हैं, जल्दी भागो। सब लोग डरकर बूढ़े की बताई पहाड़ी में छिप गए। ओफ! दूसरे ही क्षण कानों के पर्दे फाड़ने वाली गड़गड़ाहटें सुनाई देने लगी, आंखों को अंधा कर देने वाली बिजली चमकने लगी और तभी आसमान से मिट्टी बरसी, जमीन कांपी, आंधी उठी, समुद्र उमड़ा, पेड़ चरमराए, जानवर चिल्ला उठे, चिड़िया फड़फड़ाई, चारों ओर तांडव नृत्य शुरू हो गया। हाँ हूँ हो हाउ हूम हाय। बूढ़े के केश खुले हुए थे, दाढ़ी हवा में उड़ रही थी और अकेले ही अपने यंत्रों को चला रहा था। कुछ देर में सब खत्म हो गया। आंधी के बाद नीरव शांति छा गई। बूढ़े ने आवाज दी, अब खतरा नहीं है, सब बाहर आ जाओ। बूढ़े की ओर आने वालों में पहला था मुखिया का बेटा। उसकी आंखों से चिंगारियां बरस रही थी। तो आंखों से चिंगारियां बरसना यानी कि बहुत गुस्सा आना। बूढ़े, ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। ये कहते कहते उसने छुरा बूढ़े के सॉरी बूढ़े के सीने में उतार दिया। बूढ़े के चेहरे पर वेदना भी थी और मुस्कान भी। उसके अधर हिले यानी कि होठ हिले उसके। अब इस द्वीप में रहने वाले लोगों और जानवरों के सिवाय दुनिया के सभी जीव जंतु और मनुष्य खत्म हो गए। बड़े बड़े राष्ट्रों ने एक दूसरे पर विश्वास ना कर अणुबम से संसार का नाश कर दिया। धरती पर मनुष्य बचे रहे, बस इसी इच्छा से मैं यहाँ आया था और तुम लोगों को बचाया। मेरा काम पूरा हो गया। युवक के हाथ की छुरी नीचे गिर गई। मुखिया ने पूछा, क्या संसार का अंत हो गया? नहीं, संसार का अंत नहीं होगा। जब तक मनुष्य जीना चाहता है तब तक संसार का अंत नहीं होगा। वह देखो, तुम्हारे बेटे ने अपनी छुरी फेंक दी है। तुम लोग अब नए युग के मानव हो, अब नवयुग का स्वागत करो, नवयुग में जियो। ये कहते कहते बूढ़े की आंखों की पुतलियां घूम गई, यानी कि प्राण निकल गए, पर चेहरे से वो मुस्कान नहीं मिटी। तो हुआ क्या था, जब उस लड़के ने, बूढ़े ने मुखिया के बेटे से कहा कि तुम्हारा तो जो डाउट है वो ठीक है, अगर मेरे कारण तुम लोगों पे कोई विपत्ति आएगी तो मुझे मार देना और जितनी भी मेरी मशीनें हैं उन्हें उठाकर फेंक देना। तो युवक ने क्या किया, बूढ़े वैज्ञानिक की बात मान ली। बूढ़े ने एक हफ्ते के अंदर सबको दुनिया की तस्वीरें दिखाई, रेडियो से गाने भी सुनवाए, नया यंत्र भी लगाया, उस पर काम भी करने लगा। पर अचानक एक दिन उसने सब लोगों को बुलाया, उसका पूरा शरीर कांप रहा था, जुबान लड़खड़ा रही थी। तो वो चिल्लाया, भाग जाओ इस घेरे के अंदर, पहाड़ की चट्टानों में छिप जाओ, क्योंकि बिजली, पानी, आंधी, भूकंप सब एक साथ हवा बोल रहे हैं, जल्दी भागो। कुछ देर में सब खत्म हो गया और बूढ़े के चेहरे पर वेदना भी थी और मुस्कान भी थी। उसके होठ हिले। मुखिया के बेटे ने हाथों में छुरा लेकर बूढ़े के सीने पर उतार दिया। सारे मनुष्य खत्म हो गए। बड़े बड़े राष्ट्रों ने एक दूसरे पर विश्वास ना कर अणुबम से संसार का नाश कर दिया। तो धरती पर मनुष्य बचे रहे, बस इसी इच्छा से मैं यहाँ आया था और तुम लोगों को मैंने बचाया, मेरा काम पूरा हो गया, ऐसा उस बूढ़े ने बोला। ठीक है बच्चों, तो ये था आपके सामने बूढ़े की मुस्कान चैप्टर की एक्सप्लेनेशन।
आगे है लेखक का परिचय दिया गया है, उसके बाद आपको शब्द दिए गए हैं, फिर पाठ बोध के आधार पर प्रश्न उत्तर दिए गए हैं, जिसमें से मौखिक उत्तर है पहला, बूढ़े वैज्ञानिक ने लोगों की सोच के परे क्या किया था? वो पहुंच गया था ना किसी एक ऐसे द्वीप में जिसके बारे में सभ्य देशों को कुछ मालूम ही नहीं था। लोगों को वैज्ञानिक के इस काम को करने का यकीन क्यों नहीं हो रहा था? क्या वैज्ञानिक की सचमुच मौत हुई थी? नहीं हुई थी, वो वहां चला गया था, है ना, तो वह वहां चला गया था। वैज्ञानिक उस द्वीप पर करता क्या था, फिर वो बताइए। उसके बाद द्वीपवासियों को नाचता गाता देखकर वैज्ञानिक जीवन के बारे में क्या सोचता था, वो बताया गया। उसके बाद है वास्तव में क्या हुआ था, एक्चुअली हुआ क्या था। उसके बाद मुखिया के बेटे ने बूढ़े वैज्ञानिक की हत्या क्यों कर दी थी। ठीक है बच्चों, तो मुखिया के बेटे को डाउट हो गया था ना बूढ़े वैज्ञानिक पर, इसलिए हत्या कर दी थी। फिर आशय स्पष्ट करें। ये हो गया आपके लिखित क्वेश्चन, आपको रिटर्न में दिए गए हैं। ये पिछले वाले थर्ड क्वेश्चन का ही आंसर है बेटा, ध्यान से देख लीजिएगा। उसके बाद है द्वीप का मुखिया वैज्ञानिक के काम से खुश क्यों था। उसके बाद है मुखिया के बेटे को संदेह क्यों था, वैज्ञानिक ने द्वीप के निवासियों को पहाड़ी में छिप जाने को क्यों कहा, वास्तव में हुआ क्या, ये सब क्वेश्चंस आपको रिटर्न में प्रोवाइड कर दिए गए। उसके बाद आशय स्पष्ट करें, आ जाइए। काश उसके पास ये सब देखने के लिए अधिक समय होता। मतलब क्या है इस बात का? ये इसलिए कहा उसने क्योंकि उस बूढ़े वैज्ञानिक के पास प्रकृति का सौंदर्य देखने का ज़्यादा समय नहीं था, क्योंकि वो तो लोगों की जान बचाने के उद्देश्य से वहां गया था। नहीं, संसार का अंत नहीं होगा, जब तक मनुष्य जीना चाहता है तब तक संसार का अंत नहीं होगा। इसका आशय क्या है कि मानव शांति, जब तक मानव शांति बनाकर रखेगा, मित्रता दूसरों से बनाकर रखेगा, दूसरे देशों से, तो आपस में लड़ाई झगड़ा नहीं करेगा और तब तक संसार का अंत नहीं होगा। आगे देखिए, गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर देने हैं कि बूढ़े के चेहरे पे कौन से भाव उभरे थे। वेदना भी थी, मुस्कान भी थी, है ना। इन पंक्तियों में मैं और तुम किसके लिए प्रयोग किया गया है वो बताना है। मैं तो बूढ़ा वैज्ञानिक था और तुम आदिम जाति के लोग थे। वैज्ञानिक किस काम से द्वीप पर आया था बच्चों? ताकि धरती पर मनुष्य बचे रहें। संसार का नाश कैसे हो गया था? बड़े बड़े राष्ट्रों ने एक दूसरे पर विश्वास नहीं किया, अणुबम से क्या हो गया था संसार का नाश। आगे आ जाइए, सोचिए और लिखिए। मरते समय भी बूढ़े वैज्ञानिक के मुख पर मुस्कान क्यों थी? हॉट्स में दिए गए हैं ये क्वेश्चंस आपको, तीन क्वेश्चंस हैं। इस कहानी के लिए कोई अन्य उपयुक्त शीर्षक मैंने लिखकर दे दिया, बुद्धिमान वैज्ञानिक। तर्क भी दीजिए कि आपने ये शीर्षक क्यों रखा। तुम लोग अब नए युग के मानव हो, नवयुग का स्वागत करो, ऐसा कहने से वैज्ञानिक का क्या आशय था? ये हॉट क्वेश्चंस भी आपको प्रोवाइड कर दिए गए हैं। उसके बाद है भाषा बोध, यानी कि समास विग्रह करना है। परलोकवास, इसका विग्रह होगा परलोक में वास करने वाला। समास भेद होगा सप्तमी तत्पुरुष। अगर आपने अभी तक कारक सीखे होंगे अच्छे से तो तत्पुरुष समास अगर आपने अच्छे से देखा होगा, मेरी वीडियो भी है चैनल पर टेंथ टेंथ क्लास में है, तो आप प्लीज़ जाकर उसको अच्छे से देखिए, वीडियो को, समास को समझिए। विश्व प्रसिद्ध, विश्व में प्रसिद्ध और सप्तमी तत्पुरुष ही है, क्योंकि कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से संबंध काके की अधिकरण में पर संबंध है ना, तो अधिकरण में पर के बाद विश्व में प्रसिद्ध अधिकरण में सप्तमी तत्पुरुष हो गई। विभक्ति अनुबम, अणुओं से बना हुआ बम, यानी कि तृतीया तत्पुरुष। जीव जंतु, जीव और जंतु यानी कि द्वंद्व समास हो गया। आत्महत्या, आत्म की हत्या यानी कि षष्ठी तत्पुरुष। सप्ताह सात दिनों का समूह है, द्विगु समास क्योंकि काउंटिंग है आगे। आनंद विभोर, आनंद में विभोर रहने वाला यानी कि सप्तमी तत्पुरुष। प्रतिभावान के आगे जिस तरह प्रत्यय लगाकर बनाया है प्रतिभावान वर्ड, उसी तरह आपको गुण के आगे, धन के आगे, बल के आगे वान वर्ड लगाकर वर्ड्स बनाने हैं जो आपको लिख कर दे दिए। पेड़ चरमराए, चिड़िया फड़फड़ाने लगी, गड़गड़ाहटें सुनाई देने लगी। तो ये सारे वाक्यों में रेखांकित शब्द ध्वनि का बोध करा रहे हैं। इसी तरह की ध्वनि आपको आगे लगानी है रिक्त स्थानों में। तो हवाएं कैसी चलती हैं, साएं साएं, है ना, झाड़ियों से आवाज आती है सरसर, चिड़ियों की चीं चीं, घोड़े की हिनहिनाहट, उंगली में कुछ चुभते ही उसके पूरे शरीर में झनझनाहट होने लगी। ठीक है बच्चों, ध्वनियात्मक शब्द हो गए। अशुद्ध वाक्यों को शुद्ध करना है। जिस जिस वाक्य जिस जिस वाक्य में वर्ड ठीक करना था मैंने उस वर्ड को ठीक करके सामने लिख दिया है। कृपया की जगह कृपा वर्ड होता है, कृपा करके इधर बैठे। आप गीले हाथ से प्रसाद ना छुएं। आंधी में इस पेड़ के गिरने का संदेह है, तो मैंने पूरा वाक्य लिख कर दिया है, आंधी में पेड़ गिरने का संदेह है, इसका क्या मतलब है। समीक्षा ने संतोष की सांस ली। हम आपसे पहले ही, हमने हमने आना चाहिए था बच्चों यहाँ पर, हमने आपसे पहले ही कहा था, हमने वर्ड मेरे से मिस हो गया, आप प्लीज लिख लीजिएगा। उपयुक्त विराम चिन्ह लगाने हैं। अरे वाह, यहाँ तो बहुत सी पत्रिकाएं आती हैं, पीछे पूर्ण विराम हो गया, अरे वाह के आगे विस्मयादिबोधक चिन्ह लगा दिया। मुखिया ने पूछा, कॉमा लगा दिया, उसके बाद डबल यानी कि दोहरा उद्धरण चिन्ह स्टार्ट किया, क्या संसार का अंत हो गया है, उसके बाद पूर्ण विराम के बाद दोहरा उद्धरण चिन्ह बंद कर दिया गया। महादेवी जी एक सरल गंभीर ममतामयी विदुषी थी। तो ये सारे वर्ड जो हैं एक के बाद एक के बारे में बता रहे हैं, तो हमने क्या करना है, एक साथ बहुत सारे शब्दों को कोमा में लगा दिया। ठीक है, क्या तुमने प्रेमचंद की कहानी, कहानी को हमने सिंगल इन्वर्टेड कोमा में यानी कि एक हरा उदाहरण चिन्ह में रखा है, बड़े भाई साहब को पढ़ी है, ये क्वेश्चन है इसलिए क्वेश्चन मार्क पीछे लगा दिया गया। शीतल जल में स्नान करने से कहीं निमोनिया हो गया तो ये तो क्वेश्चन हो गया। हाय, इसमें आदिबोधक चिन्ह लगाया, मेरी तो ये सारी यात्रा ही व्यर्थ हो गई। ठीक है बच्चों, हो गई नहीं व्यर्थ गई। तो ये था आपका चैप्टर इलेवन। इलेवन चैप्टर है बूढ़े की मुस्कान। बहुत सारे बच्चे डिमांड कर रहे हैं कि मैडम प्लीज मित्रता चैप्टर अपलोड कर दीजिए, जो कि आपकी बुक का आई थिंक लास्ट चैप्टर है। तो बेटा अभी बहुत सारे बच्चों की डिमांड पेंडिंग है, पहले उनको देख लें, क्योंकि ये मित्रता आपकी इस बुक का लास्ट चैप्टर है, तो हो सकता है मैं अगले वीक इसको डालने की कोशिश करूंगी। ठीक है बच्चों, जल्दी मिलती हूँ आपको आपकी नई वीडियो के साथ। अपनी डिमांड कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, पिछला कोई भी चैप्टर आपको चाहिए होगा तो मैं अपलोड कर दूंगी। जल्दी मिलती हूँ आपको आपकी नई वीडियो के साथ। Till then good bye.